Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे कक्षा चार व पाँच के विषय गणित का Grahkarya जो कि दिनांक पाँच जनवरी 2022 को दिया गया है। इस Grahkarya में आपको दिया गया है कार्यपत्रक तेरह, जिसका हम सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ सबसे पहले दक्षता में दे रखा है स्केल का प्रयोग करके वस्तु की लंबाई बता सके। तो यहाँ आपको स्केल, जो अपनी स्केल होती है, उसका यूज़ करते हुए आपको वस्तु की नाप बतानी है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, स्केल पर कुछ वस्तु की लंबाई को दर्शाया गया है, बताइए उनकी लंबाई कितनी है। तो यहाँ एक स्केल दे रखी है, छः सेंटीमीटर की स्केल दे रखी है, जिसके मध्य में एक वस्तु को रखा गया है, जो कि कौन सी वस्तु है, एक पेंसिल। ठीक है, तो अब पेंसिल की लंबाई कितनी है आपको बता देना है। तो यहाँ आंसर आ जाएगा, पेंसिल की लंबाई हमें कुल टोटल कितनी दिख रही है, चार सेंटीमीटर। तो यहाँ चार सेंटीमीटर लिख देंगे। ठीक है, एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, सॉरी तीन सेंटीमीटर आ जाएगा आंसर। तो यहाँ तीन सेंटीमीटर लिख देंगे। इसी तरह से नेक्स्ट में एक लीफ यानी पत्ती का चित्र दे रखा है स्केल के ऊपर, तो ये कितने सेंटीमीटर है आपको बताना है, एक दो तीन, तीन सेंटीमीटर है ये भी, तो यहाँ भी तीन सेंटीमीटर लिख देना है। नेक्स्ट है एक पिन, जो क्लिप होती है, पेपर क्लिप, ये दे रखी है, तो ये कितने सेंटीमीटर की लंबाई की है, तो यहाँ लिख देंगे एक और दो, दो सेंटीमीटर की है, तो यहाँ दो सेंटीमीटर लिख देंगे। नेक्स्ट पिक्चर में है एक शॉर्पनर, जो कि कितने सेंटीमीटर का है, एक सेंटीमीटर का, तो यहाँ एक सेंटीमीटर लिख देंगे। इसी तरह से सेकंड क्वेश्चन है जिसमें दिया गया है दिए गए चित्रों की लंबाई बताइए। तो यहाँ चित्रों की लंबाई देखनी है आपको कितनी दे रखी है, तो यहाँ पेंसिल की लंबाई दे रखी है, तो कुल टोटल कितनी दे रखी है, फोर्टीन। ठीक है, तो फोर्टीन सेंटीमीटर यहाँ लिख देंगे। इसी तरह से नेक्स्ट है कलर, मॉम कलर दे रखा है, जिसकी लंबाई कितनी है टोटली नौ point five, nine point five centimetre. ठीक है, इसी तरह से नेक्स्ट है, नेक्स्ट पिक्चर की लंबाई कितनी हो जाएगी, बारह सेंटीमीटर। इसी तरह से नेक्स्ट पिक्चर की लंबाई हो जाएगी six, fifteen point seven centimetre. इसी तरह से नेक्स्ट है एक की, जिसकी लंबाई कितनी हो जाएगी, टेन यहाँ तक है, तो यहाँ हो जाएगा one two three four five six seven eight, eight point five centimetre. इसी तरह से एक नेल दे रखा है, तो यहाँ नेल की लंबाई कितनी है, टेन यहाँ तक है, eleven twelve, twelve point five centimetre. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड है, दिए गए स्केल पर एक पेंसिल और शॉर्पनर की लंबाई को दर्शाया गया है, बताइए कि शॉर्पनर पेंसिल से कितने सेंटीमीटर छोटी है। तो यहाँ आपको बताना है शॉर्पनर पेंसिल से कितने सेंटीमीटर छोटा है। तो कुल टोटल पेंसिल की लंबाई जो है आपकी है छः सेंटीमीटर और शॉर्पनर की लंबाई है दो सेंटीमीटर, तो कितना छोटा हुआ, चार सेंटीमीटर छोटा, ठीक है? तो यहाँ लिख देंगे चार सेंटीमीटर। इसी तरह से नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है, दर्शाई गई रेखाओं को देखें और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सबसे लंबी रेखा की लंबाई बताइए। तो यहाँ सबसे लंबी रेखा कौन सी दिख रही है? फोर्थ नंबर की, जो कि कितनी है? तीन सेंटीमीटर की है। तो यहाँ लंबाई कितनी हो जाएगी? तीन सेंटीमीटर, वन टू थ्री, ठीक है। सबसे छोटी रेखा की लंबाई, सबसे छोटी रेखा है एक नंबर की, जो कि है 1.5 सेंटीमीटर, ठीक है। इसी तरह से गै है सबसे लंबी रेखा सबसे छोटी रेखा से कितने सेंटीमीटर बड़ी है? सबसे लंबी रेखा है तीन सेंटीमीटर, सबसे छोटी रेखा है एक पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, तो यहाँ कितनी बड़ी है? एक पॉइंट पाँच सेंटीमीटर बड़ी है, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ बताना था लंबाई, सभी वस्तुओं की लंबाई बतानी थी। तो इस तरह से हमने देखा आपका कार्यपत्रक तेरह का सॉल्यूशन। इसी तरह हम आपके कक्षा से रिलेट और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस देखते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।